ईश्वर ने इतने लोग इस सृष्टि में पैदा कर रखे, सवा सौ करोड़ तो भारत में है, कई अब्जों पूरी सृष्टि में है। एक भी आदमी की शक्ल सूरत दूसरे आदमी से नहीं मिलती। कोई इंसान की ताकत नहीं है कि सवा सौ करोड़ डाई और सवा सौ करोड़ डिजाइन्स अलग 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 बना सके। परमात्मा की ताकत है ना, ये आश्चर्य नहीं है? कौन सी डाई में बनाता होगा पता नहीं, सबकी नाक नक्शियां अलग है। हम मानते हैं कि अगर जिस भाग्य में ऐश्वर्य, धन, सुख और संपदा लिखी है, उतनी तो मिलनी ही मिलनी है, चाहे कुछ हो जाए। और आप उल्टे होकर लटक जाओ, और अगर आप चाहो तब भी, भी हजारों बार कोशिश कर लो, जो आपके किस्मत में नहीं है नहीं मिलना। तो क्या हमें कोशिश नहीं करनी चाहिए? करनी चाहिए। कोशिश करने के लिए अपनी कामनाओं को इतना बढ़ाना नहीं चाहिए कि आप किसी भी हद तक गिर जाओ। कोशिश करो, पुरुषार्थ करो, हुआ तो ठीक है, नहीं हुआ तो हरी इच्छा है। हम ऐसा मानते हैं, पर्सनली हम, मेरा ऐसा मानना है कि जैसे आपके माता-पिता आपका अहित नहीं कर सकते, अपने बच्चे को कहीं पर भी ऐसी जगह पर जाने नहीं दे सकते जहां पर उसका अहित होता हो, ठीक है, मानते हो? फिर भी एक बार माता-पिता की बुद्धि हो सकती है कि ऐसी हो, पर हम नहीं मानते कि परमात्मा रूपी माता कभी हमारा अहित कर सकती है। जिस दिन मनुष्य को ये विश्वास आ जाएगा, उस दिन दुनिया में किसी का कोई बाल बांका नहीं कर सकेगा। माताओं की माता है वो, पिताओं का पिता है। उसने जब आपको जन्म दिया तो आपने लेटर नहीं लिखा था, हे परम पिता भगवान पुरुषोत्तम रणछोड़ राय बांके बिहारी लालनी जय, अने मैं इस तारीख को, इस समय में, इस जगह पे, इस घर में, इस माता पिता के कोख में पैदा होने वाली, होने वाला हूँ, है मेरी तैयारी करके रखना। माँ के पेट से डायरेक्ट बाहर दूध मिलना चाहिए इतने ग्राम। कहा था आपने? कहा था? नहीं कहा था। हुई व्यवस्था? हुई कि नहीं हुई? आपके बिना कहे आपके जन्म के पहले माँ के शरीर में दूध की व्यवस्था है। दांत आने के पहले आप भोजन पचाने लगने की व्यवस्था है। आपकी जठराग्नि इतनी प्रदीप्त हो जाती है कि आप दाल पचा सकते हो, आप चावल पचा सकते हो। दांत बाद में आते हैं, पचाने की ताकत पहले मिलती है। उसका सिस्टम बहुत सिस्टमेटिक है। आप सोचकर देखो, आपको बहुत आश्चर्य होगा।
हर चीज पैर में देके रखी है। दो आंखें क्यों, एक आंख से काम चल सकता था ना, दो ही क्यों दी? दो दी तो अब हम हैबिचुअल हो गए दो से देखने। एक यहां दे देते तो खत्म करते ना बात, एक होती तो चलता, दो दी है। एक अगर बाजार बंद हो जाए तो दूसरी बाजार से देखा जा सकता है ना, काम तो चल जाएगा, सिस्टम है उसका। एक नाक देता, नाक तो एक दी है, दो तो नहीं दी, दो दिए ना सांस लेने के लिए, नॉस्ट्रल्स दो है। सर्दी हो जाए और एक बंद हो जाए तो दूसरे से आदमी काम चल जाए, पता चले एक ही होता और सर्दी में हम्म, कोरोना तो बात की बात, <laughs> मर जाता आदमी। देखिए कितना क्या सिस्टम है। ईश्वर ने इतने लोग इस सृष्टि में पैदा कर रखे, सवा सौ करोड़ तो भारत में है, कई अब्जों पूरी सृष्टि में है। एक भी आदमी की शक्ल सूरत दूसरे आदमी से नहीं मिलती। देखो इधर जितने बैठे हो, अच्छा पूरे विश्व में नहीं मिलती, कोई एक आदमी दूसरे से मिलता है? नहीं मिलता। मिलता है? नहीं मिलता। और वो भी केवल सवा सौ करोड़ आज नहीं, सदियों से चली आ रही इस सृष्टि में हमारे बाप दादा परदादा तरदादा तीन दादा, तो कौन से दादा क्या कहते हैं, नाम भी खत्म हो जाते हैं, पर एक की भी शक्ल दूसरे किसी से रिपीट नहीं होती। ऐसा नहीं ना आज मेरे पास डाई खत्म हो गई है, सबको एक जैसा ही बना के भेज दो। ये डिजाइनर पीस है। जब हम बुटीक में जाते हैं या किसी और ऐसी जगह पर जाते हैं तो ये डिजाइनर पीस है। डिजाइनर पीस है मतलब एक ही बनता है वैसा, ठीक है, है ना? पर वो अलग पीस में उसकी कुछ ना कुछ रिपीटेशन तो जरूर होती है, एकदम से अलग नहीं होगा। पर चलो एकदम से अलग होगा भी, तब भी, भी कोई इंसान की ताकत नहीं है कि सवा सौ करोड़ डाई और सवा सौ करोड़ डिजाइन्स अलग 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 बना सके। परमात्मा की ताकत है ना, ये आश्चर्य नहीं है? कौन सी डाई में बनाता होगा पता नहीं, सबकी नाक नक्शियां अलग है, एक जैसा नहीं है। देखा क्या किसी को एक जैसा? डाई अलग है। किडनियां भी ऐसी दे रखी हैं, एक किडनी किसी को जरूरत पड़े तो एक किडनी से भी आदमी चल जाए। कितना सिस्टमेटिक है।
तो मुझे ऐसा लगता है कि जिस ईश्वर ने सृष्टि बनाई है, हम तो 25-50 साल से हैं, हम लोग ये समझते हैं कि शायद हम ही बहुत शाणे, हमें ही अक्ल है, परमात्मा को तो हमारे भाग्य की अक्ल ही नहीं थी लिखते टाइम। तो ये गलत है। जिस समय हम कानून को हाथ में लेने लगते हैं तभी हम गड़बड़ करते हैं। जब हम ये सोचने लगते हैं कि मैं जो सोच रहा हूँ वही सही है और हम ईश्वर पर आस्था नहीं रखते, तब सबसे ज़्यादा गड़बड़ करते हैं। तो परमात्मा पर भरोसा रखना चाहिए, हमारा पुरुषार्थ करना चाहिए, नहीं करना चाहिए ऐसा नहीं, करना चाहिए, पर हुआ तो ठीक है, नहीं हुआ तो और बढ़िया है, क्योंकि ईश्वर से बेहतर और श्रेष्ठ हमारे लिए और कुछ हो ही नहीं सकता। ये पक्की बात। भगवान से बेहतर हमारे लिए और कोई निर्णय ले ही नहीं सकता। दो ही व्यक्ति इस संसार में और इस जगत में हमारे हितैषी हैं, एक तो भगवान और दूसरा भगवत प्राप्त महापुरुष। उन्हें अपना नुकसान और फायदा नहीं दिखता, ये जरूर दिखता है कि सामने वाले का हित कैसे हो जाए। तो जिनकी दृष्टि दूसरों के हित पर रहती है उनके द्वारा कभी नुकसान होता ही नहीं। हमारी बुद्धि के ठीक थोड़े ठिकाने कम हैं, तो हमारी बुद्धि बीच-बीच में चोंच खड़ी कर देती है, ऐसा होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए। वो कथा सुनी थी ना, एक आदमी गया, बोले क्या भगवान तूने छोटी-छोटी बेली पे बड़े-बड़े कद्दू लगा दिए, ऐसा कोई करता है क्या? और बड़े-बड़े पेड़ों पे छोटे-छोटे फल लगते हैं, पता है आपको? बहुत बड़े पेड़ होंगे ना, फल छोटे-छोटे, बेलियां छोटी-छोटी होगी और फल बड़े-बड़े। क्या भगवान मुझे पूछता तो मैं अक्कल देता ना तेरे को, कैसा कैसा करता है तू, बिल्कुल बेकार, तेरा मैनेजमेंट एकदम बेकार है, थर्ड ग्रेड एकदम, सारा सिस्टम बेकार कर रखा तूने। बेचारा चलते चलते थका, बड़ के नीचे बैठा, उसकी नजर ऊपर बड़ के फल पर पड़ी, आए ये देख एक गड़बड़ तूने और कर दी, एकदम ना दिमाग का आधा आदमी है। मेरे को पूछता ना तो मैं सब सिस्टमेटिक करता, तेरे को पूछता तो तू तो और ही गड़बड़ कराता। ये देखो इतना बड़ा पेड़ है और छोटे छोटे फल है, क्या सिस्टम है। यहाँ पे कद्दू लगाना चाहिए था और वो जो कद्दू का फल है ना वहां पे छोटे छोटे टेटे लगाने चाहिए थे, क्या कर दिया है। वो अभी सोच ही रहा था तो इतने मोह बड़का टेटा है ना वो आके गिरा इसकी आंख पे, जैसे ही गिरा ओ बाप रे बाप मर गया रे, आंखें टमाटर जैसी लाल, पानी पानी गिरे, पानी पानी। बोले तू जो करता है बराबर करता है, अगर इस पे कद्दू लगता होता अगर इसमें कद्दू लगाया होता तूने, मेरी शक्ल कद्दू हो जाती, मेरी शक्ल का सीरा बन जाता था। तूने जो किया है सब बराबर किया है। हमारी खोपड़ी सोचती है कि ये ऐसा होना चाहिए था, ये वैसा होना चाहिए था, पर जब तू करता है तब सारे सिस्टम सही हो जाते, तेरे किए में कभी दोष नहीं होता। हमें दोष देखने की आदत सी है, इसलिए हमें हर चीज़ बुरी लगती है, ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए, जो है सही है। कई लोग बोलते हैं कोविड होके बहुत बुरा हो गया। हाँ हुआ तो, हुआ तो, पर इसमें एक चीज़ अच्छी भी हुई है। कुछ लोगों ने कहा कोविड में लोगों के धंधे बंद हो गए, लोग घर में बैठ गए, कोविड के कारण लोग मर गए, सब बराबर। पर कहीं एक और और अच्छी चीज़ क्या हुई, तो कोविड में ऐसे ऐसे लोगों के काम धंधे चले हैं जो बहुत छोटे लोग थे, जो कभी इतनी बिक्री नहीं कर पाने की सोच भी नहीं सकते थे, ऐसे लोगों के धंधे बड़े हो गए, और जो बहुत कमा लिए ना उनके धंधे मंदे हो गए। अच्छा ही तो हुआ, बुरा क्या हुआ? हुआ है कि नहीं हुआ? ऐसा हुआ, हुआ है। जो अच्छे कमाते पीते हैं उनके धंधे थोड़े मंदे पड़ गए, जो बेचारे छोटे छोटे थे वो बढ़ गए आगे। तो बैलेंस ईश्वर ने कर दिया। और क्या अच्छा हुआ? तो अच्छा ये हुआ, लोग मर रहे थे तो हनुमान चालीसाएं ज़्यादा पढ़ रहे थे, रामायण के पाठ ज़्यादा हो रहे थे, गीता के पाठ ज़्यादा हो रहे थे, क्योंकि आदमी भय से ही भगवान को पूछता है ना। तो तब हनुमान चालीसा वो हुआ था ना, दो हज़ार ग्यारह में छब्बीस जनवरी को हुआ था ना भूकंप, अर्थक्वेक आया था, लोग बेघर हो गए थे। तब हम लोगों ने रस्तों पे भोजन वोजन बांटने की व्यवस्था की थी। अच्छे अच्छे घर के लोग रस्तों पे बैठे फुटपाथ पर खाना खा रहे थे। जो आदमी ये सोच रहा होगा, ए ये तो नौकर है नौकर, हमारे और इसकी कोई बराबरी हो सकती है, वो आदमी नौकर के साथ बैठ के खाना खा रहा था। भगवान ने बताया ना मैं क्या हूँ, ईश्वर ने बताया ना मिट्टी एक ही है दोनों में। हाँ, मुट्ठी तू आधी ज्यादा छोड़े वो कम छोड़ेगा, पर मिट्टी दोनों में बराबर है। वो लोग हनुमान चालीसा पढ़ने लग गए जो कभी मंदिर नहीं जाते थे, तब कैसे भगवान याद आए। तो ये भी अच्छा, पॉल्यूशन कम हो गया, ये तो सबसे अच्छा हुआ। गाड़ियां कम दौड़ी, सबसे अच्छा हुआ। Air pollution, water pollution, noise pollution कम हो गया, लोगों को भगवानों के प्रति श्रद्धाएं बढ़ गई, गायों के प्रति आस्था बढ़ गई, अच्छा है। तो कभी-कभी धर्म को, कभी-कभी समाज को बैलेंस करने के लिए भी प्रकृति को वैसी व्यवस्था कर देनी पड़ती है।